एक बड़ी इंट्रेस्टिंग डिवेलप्मेंट है नॉर्मली हमारे पाकस्तान में तिन चीजों का नहीं पता होता लेकिन अमेरिका ने अपनी इंडो पैसिफिक स्ट्राटेजी जो है वो रिलीज की है फेबरी में 2022 की और जाहरी पाता है इसको यह इससे पहले भी जी है मैंने इसको पढ़ा है इस डॉकुमेंट को पढ़ा है और अगर आप पढ़ना चाहें तो आप पढ़ सकते हैं इतना बड़ा डॉकुमेंट नहीं 18-19 सफ़े का एक डॉकुमेंट है जिसमें बेसिकली वो बता रहे हैं कि उन्होंने अपना फ्यूचर मुस्तक्बिल क इस तरह वो देख रहे हैं जो इंपोर्टन चीज थी उसमें कि इस पूरी स्ट्राटेजी के अंदर स्पिसिविकली दो ममाले का नाम लिया गया है प्रॉपरली एक हेडिंग्स देके हैड्लाइन्स देके यहां है वो जिसको कहते हैं न हाइलाइट करके और वो भारत और ज पूलिशन यहां पर है जिसमें 58% यूथ है जिसके अंदर और साथ परसंट दुनिया की जीडी भी यहां पर है फिर उसके बाद दुनिया की टू टू थर्ड जो एकनॉमिक ग्लोबल एकनॉमिक ग्रोथ है वो यहां पर है 65% आफ दुनिया की जो ओशन्स हैं और 25 पी से प्रॉपली इंडिया की राइस को सपोर्ट कर रहे हैं वो है वो कहते हैं स्ट्राटरजी में यह बताया जा रहा है बड़ा क्लेरली इसको पेज 16 के उपर ही स्ट्राटरजी के कि सपोर्ट करता है अमरीका इंडिया की राइस को एंड रीजिनल लीडर्शिप रीजिनल तो सेपोर्ट करेंगे हम इंडिया के साथ हैल्ट में पर ना चाहते हैं पाकसान और जब तालो की बात करें थे मैंने एक लिस्ट भी बिनाई थी क्या चीज़े हैं जो हमें मैं देखता हूं क्यों अक्सर वह बड़ी लिमिटेड है लेकिन जब इंडियन के साथ थू कौर्ड काम करते हैं तो जो लिस्ट ऑफ जो रिलेशन से बड़ी लंबी है और इसी तरह एक जिसे वो कहते हैं कि इंडिया को हम लाइक माइंडेड पार्टनर कहते हैं सव इस्ट इशिया के साथ करते हैं तो हम इसको भी वैलियू देते हैं और इंडिया जो है वो द्राइविंग फोर्स है बिहाइंड कोड जो कॉड़ लेटर सिक्रोटी डायलोग है उसके पीशे वो कहते है ड्राइविंग फोर्स है रीजिनल फोरम के ऊपर भी और रीजिनल ग्रोथ ड्वेलेपमेंट में एक इमपॉर्टर है अब इसकी सिगनिफिकेंस चेक करें जब आ कांटीनीउज राइश को किस तरह देखता हैं वो कहते हैं मसलसल इंडिया उठ रहा है और रिजिनल लीडर्शिप यानि के उन्होंने आपडिया को डिजिनल लीडर्शिप दे ती है जब लीडर्शिप देती है तो टेक्निकली वह जारी बात है चाइना के मुकाबले में लाके इंडिया को खड़ा कर रहे हैं कि पैरलेल में कौन खड़ा हुआ है यानि कि अगर लेडर्शिप वहां पर चाइना अपना रोल असर्ट कर रहे हैं तो इस तरह की चीज़ें वाइट हाउस कहेगा तो क्या मजाल है बाकी दारों की अमरीका के और पिर जिसको प्राइव जरसे ममालक इंडिया को वह स्टिबिलिटी दे रहे हैं तो केंडिया का वो जो राइज होगा वो किस तरह का होगा और यह एक कहले ना कि कॉंटीनियूट सपोर्ट दे रहे हैं वह मैं इसमें आपको इंडो पैसिफिक के हवाले से यह तो मैं तो समझता हूँ कि जितनी भी इंडो पैसिफिक स्ट्राटेजी यह डैट इस बेसिकली पर्टिकलर लिबॉट कॉर्ड यह कॉर्ड के उपर है लेकिन फिर भी उन्होंने बहुत कुछ जो है वह जारी बाते की हैं मैं चाहता हो मैं थोड़ी थोड़ी चीज़ें आपके साथ जरूर शेर करो ताकि आपको करो के वह कहतें हैं कि HAARF अफ ड़ॉर्ड़ यहां रहते हैं दुनिया की डू थर्द जो एकॉनिमी यहां पर है और दुनिया के साथ बड़ी military इस अरिया में हैंडिया के बिसी इसी इसांट हो करे जो जो अमेरिका है वो तक्रीबन 3 million jobs जो है और वो create कर रहा है वहाँ पे और 900 billion dollar की foreign direct investment जो है यहां से आ रही है US में यह एक बड़े पेमाने पे इन चीजों को देख रहे हैं और वो समझते हैं कि हमारी जो इन पैसिफिक जो security है वो बड़ी important है इस sense में कि जो Americans हैं वो कहते हैं कि second world war से हमने ही नोट करना चुरू कर दिया था कि Asia is very important क्योंकि Asian immigrants बहुत जादा आये और उन्होंने फिर अमेरिका की stability के लिए बड़ा काम किया फिर वो आसियान को बड़ी हमियत देते हैं फिर वो कहते हैं कि 21st century की शुरू से ही हमने इस खिते को बड़ी हमियत दी लेकिन particularly George W. Bush का जिकर करते हैं कि उन्होंने इस पर हमियत दी उन्होंने काम किया क्योंकि हम देख रहे थे rise of People's Republic of China का rise है फिर वो कह रहे हैं कि जनाब VAWA administration ने priority किया और पिर Trump administration ने भी इसको बड़ी priority दी और जारी बात है यह एक important development और जारी बात है वो समझते हैं कि जो असल चैलें जो है इसकी economic diplomatic military जो टेक्नालोजी किलमाइट है और वो जारी बात है इंडो पैसिफिक के सफेर में बढ़ रही है और वो कहते हैं कि जो चाइना है पी आर सी जो है इसकी कोर्जिन जो टेक्टिक्स हैं इडिकी जो एग्रेशन है और इंडो पैसिफिक के अंदर और फिर खा East and South China Sea के अंदर सो यह जो चीजे हैं विसको समझते हैं कि यह हमारे लिए बड़ी इंपॉर्टेंट है फिर वो चाइनीज ही में राइट की बात करते हैं और इस तरह की एक बड़े पर माने पर बिसिकली लार्जर जो स्ट्रटिजिक डायलॉग का चीजे हैं उसको जारी ब बैलंस कर सकें Chinese influence को और favor और उस तरा का influence establish करें यूएस की favor में हो और इसका इंट्रॉस्ट में हूर उसके partner जो है वह कर्ते हैं इसमें लेकिन एक बड़ी important है जिस में समझत numéro जायए पाकिस्तान को वह इंप्रतन्स मिल जो अबी जो के ना तो हमारे लीडर्स को पर पता है कि यह क्या हो रहा है ना हमें पता है बीट्री डबली बिल्ड बैक बैक बैक्टर वर्ड क्या है ना हम इसके उपर बात करना चाहते हैं आज भी मरांद खान साथ ने वहां पर एनलिस्ट बुलाया हुए थे मीडिया परसन बातने सुन रही है इस स्ट्राटेजी में यह भी क्या गया है कि वह कहते हम हम इस हिते के हर एक और फोकुस करना चाहते हैं जिसमें नौर्थ इस्ट एश्या सौथ इस्ट एश्या टू सौथ एश्या एंड उस्ट शैनिया और बाकि जो जारी बाता है वह पैसिफिक आई- इन्डियन को वी मिलाऊं और बी कुछ लोगों से वहुआ खिला है यह बात अτοब्रफ इस कारे समंधों और वह धर्याएं अमरीका के बारे में तो वह भी तो ये कहेंगे नहीं कि अमरीका में मूह नहीं लगाता इस यृ उल्ह, इंपोर्टेंट है और आपन है इस फेली रह पाइज़ें समझने की हैं अब घरNow इस वो चार-पांच मेजर पॉइंट्स हैं स्टाटरजी के अंदर जो के वो कहते हैं कि जी हम ओपन एंड फ्री एंड ओपन इंडो-पैसिफिक की बात करते हैं हम कुनेक्शन की बात करते हैं बियोंड दर रीजन हम सते के बाइर भी जो तालुकात बनाना चाहते हैं पर रिजनल जैपनीज आमेट पीपल फिलिपाइनस आमेट पीपल फ्रॉम कंबोडिया बहुत सारे लोगों से मुलकात पीवन पपन्योगीनी ऑस्ट्रेलिया मलेशियं इंडोनेशियं बहुत सरे मिलिटरी वालके टूस्टार जेनरल और इस तरह के सिरी-लंकन बहुत सरे लोगों से अंगला देशियों से भी तो हर मुलक यह कहना था कि ओके अगर फ्रांस वाना चाहता तो आजए अमेरिकन्स वाना चाहतें तो आजए बट मेक इट शूर देशुड भी प्रॉस्पारिटी की बात हो हमें इंगेज ना करें हमें लड़ाएं ना यह ना हो कि हमें चीन और अ चाहते हैं जिससे ट्रांस नैशनल थ्रेट्स तो इस रीजन को स्वाएं कहीं से नहीं है वह कर रहे हैं और वह जारी बात है कि इसको आगे लेके चलें तो वह जो कहते हैं कि हम ओपन फ्री एंड ओपन इंडर पैसिफिक की बात कि यह बहुत ज्यादा इंपॉर्टेशन के लिए क्योंकि नेचर और जो इंटरनेशनल और है वह यहां पर डिटर्मन होगी किस तरह क्या आपको पार्टनर्स चाहिए और क्या चीज़ चाहिए यह फ सिंगपोर वेतना और यह जितने भी मंगोली और जितने भी यह ममालिक हैं फिर वजारी बात है जैसे मैंने का ना कि चाइनीज सीपा के बड़ा लेमिटेट मुझे लगता है जबकि जो कौर्ट के रिलेटेटिस जो इंडर पैसिफिक स्ट्राटेजी है वह साइबर की इमर्जिंग टिकनालोजी क्रिटिकल टिकनालोजी की बात कर रही है क्लीन अनर्जी की बात कर रहे हैं और ऑपन इंडो पैसिफिक की जिसरा मैंने इसके पर पहले जेकर किया सो यह कुछ ऐसी चीजह हैं जो मुझे जब लगता है कि प्रोस्पारिटी और इन चीज़ों को पर भी वह फोकस जो है वो कल रहे हैं और सिक्यूरिटी जारी बाता है अमेरिकन्स का वैसी बड़ा सेंट्रल पॉइंट होता वह जा जाते हैं वह सिक्यूरिटी को तो जरूर जो है वह करते हैं लेकिन यह है कि इसमें एक चीज़ जो है वह मिसिंग मुझे लगती है और व ज्यादा तर जो हैं वह कहा जाता है कि दुनिया के जो सतर परशंट दुनिया के जो नैशल डिजास्टर्स हैं और अगर आप जैपनीज से पूचें मुझे एक जैपनीज फॉजी मिला था उसने मुझे बताया कि वह वैरी हैपी एविंग एनी अदर कंट्री इंद दीचन अगर हमें वह हमारी कपैसिटी बिल्डिंग पर काम करें जैपनीज तो और जारी बात हैं बहुत काम कर रहे हैं लेकिन इवन देन जहां पर नैशल डिजास्टर्स आते हैं सुनामी जास्टिया इस तरह की चीज़ों से यह जो चीज़े हैं यह पीपल्स रपब्लिक आफ जो है वो कहते हैं कि इस तरह दिहानी दे रहा और पहले से क्लाइमेंट सेलूशन रहे हैं और यह चीज़ें करेंगे बहुत कुछ दे वांट डू इट और खिते की जो बाकी में वाले के उन से इंगेज होना चाहते हैं लेकिन एक चीज जो जारी बात है दोस्तों इंपॉ कि इनिशेटेव की बात करते हैं ऑफ मैरी टायान की घit मैं बात करूँा करूंगा उकर कि लो Ti задачi में लेकिन तरी बात है उच्वि दो मालक के इन्डिपेंडनली जिकर कि एक उन्हों में इंडिया का ऑन hates इंडिया इंड and regional leadership की वह बात कह रहे हैं और दूसरा वो जबऄ रहे हैं जिनाब हम जिपैन के साथ जो है वह कोपरेशन को इन्हेंस करना चाह रहे हैं और अटिंग दिस इस वेर पाकस्तान मस्ट रीड डिस वेरी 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 केरपवरी मुसलसल जो उसकी तरक्की है उसको सपोर्ड करते है और रीजिनल लीडर्शिप मींज वह जो पाकसन कहा करता था के पायन सानु अमरीका देना सानु वह नहीं हमें वी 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 शुट भी आट पार विद इंडिया आप प्रेफरेंशल ट्रीटमेंट देते हैं और यह आपका पता यह बात 2005 से शुरू हुई जब अमेरिकन्स ने बेसिकली उस वकत इंडिया को जो जो सीवल नुकलेट डील का मौइदा किया था और हम यहां पे बड़ा सारा लिटरेचर पाकसान में लिखा बड़ी कॉन्फरेंसें लिखी गई और वो एक वकत था हम इंडिया का मगा इंडिया पर दिखाट वाली दफाव सिवल नुकलेट डील का मौइदा की यह था बैक विसिकली डीफ्रेक्टो रेकिजिए नुकलेट प्रोग्राम क्योंकि इंडिया और पाकस्तान अदर नुकलेट वैपन सब्सक्राइब उपन कंट्रीज विच गॉट नुकलेट वैप आख को रिया यह कमने को कर टेस्ट की हैं जबकि कहा जाता है इस्राइल के पास भी है लेकर उने टेस्ट पे रहा नहीं कि है तो यह चीज ने बड़ी इंपॉर्टेंट है कि वह हमारे साथ उन्होंने इंडिया को रोल दे दिया हुआ था तब ही दे दिया था हमने इसको न पंदरह साल फ्रेंक्ली स्पीकिंग एजए सिटिजन ऑफ पाकिस्तान मुझे बड़े दुख होता है कि यह दुनिया कोनेक्टिविटी का जमाना था इंगेज था होना था ग्लोबलाइजेशन थी बहुत कुछ हमें करना था बट वी लॉस्ट इस एरा इन फाइटिंग और रोन कोर्स अपना रास्ता तलाष करते रहे अपनी मंजल देखते रहे हमने किस डिर्फियन पर जाना है कौन साय सार रास्ता चाना चाहिए और इंडिया को वह देखें वह काँ पर लिए हैं वह उसका स्वाइश्यून अट बना दी है और वह चाहिए पार्टनर चला गया है चाइनीज इंफ्रांस में तो इवन वो समझते हैं कि जिकर करना भी मुनासब नहीं है पाकस्तान का किसी चीज में मैं वैसे जब फ्रांस ने इंडर पैसफिक स्ट्राटजी इंडर्डूस कराई थी तो I was one of those people who visited that conference तो I thought और हमारे कुछ officials भी थे तो I thought कि चाहिए में पॉसिबिलिटी we can get a role in Indo-Pacific or we can open up ourselves in Indo-Pacific but unfortunately हमारी priorities और थी हमारे challenges और हैं हमारी मुश्किलात और हैं we are so much struck domestically internally हम internally इतने फसे हुआ हैं कि हम खिते के बाएर और इससे आगे कुछ सोच नहीं पा रहे हैं और हम वहां पर इसलामबाद में बैट के anti-america bashing कर रहे हैं आप पाकिस्तान की American policy और Indian influence को अमेरिका में किस तरह देखते हैं यह चीमा साब इसका comparison बिलकुल इसी तरह है जिस तरह आप अपने पुरेशी साहब को dr. जे शंकर के साथ compare कर लें वो मुलतान से आगे उनकी सोच नहीं है और डाक्टर जे शंकर जो के मेरा मकसद एक बहुत मंजेवे डिप्लोमेट हैं उनके फारन विजर्ट जरा देख लें और अल्टिमेली जो हमारे यहां पर तरंजीत संदू साब जो के इंडियन अबैस्डर है यहां पर मैंने यहां पर वाशने डिशी के डिप्लोमेटिक हलकों में मेरा बड़ा काफी अरसे से उठना बैठना है और जब भी मैंने comparison किया ना सिरफ वो नेवल academy यह है और उन्होंने अपने इंडियन डिसेंट के नेवल आफिसर से मिले हैं मैं अकसद यह सुनता रहता हूं कि इंडियन अबैसी के अंदर जो इंडियन इंडियन अमेरिकन जो स्टेट डिपार्टमेंट में काम करते हो जा रहे हैं जो ठिंक टैंक हर्डसन इंसीटूट हो गया कारणगी मैलन हो गया Again ब्लोकिंग इंसीट्यूट हो गया यहां पे जो इंडियन अमेरिकन हैं उनको इंडियन अबैसी में बुलाया जाता है वहां पे सफीर साब की रहे जाता है यहां बिजनस ताइकोन है जितने मैंने कई दवादेखा है कि जब मोडी साब आते ह तो जो इंडियन अमेरिकन सीओ है वो आते हैं लेकिन ये कि हमारा जो एक सिलसला है मैं चोटी सी मिसाल देना चाहूंगा खाँ साब एक दफ़ा आए यहां पे तो खाँ साब अमेरिकन जब पाकिस्तान अबैसी में जब बैठे इन्होंने अपना दर्वार लगाया तो मुझे एक सीग्रेट सर्वस वाला मेरा पुराना वाकफ सा अमेरिकन उसने कहा यहां इस तरीके से खलाफ वर्जी प्रोटोकॉल की की जा रही है कि हमें बगैर बगैर बटाय लोगों को लाया जाता है और सिर्फ फोटो आप करते हैं वो फोटो किचा के निकल जाते हैं लेकिन हमें पता भी नहीं होता कि वह लोग कौन है और यहां पे जब अमेरिकन प्राइम जब पाकिस्तानी प्राइमिनिस्टर या कोई भी डिगनेटर ही होता है उसकी रिस्पांसिबिलिटी अमेरिकन की होती है तो यहां पे मेरा हम लोग सिर्फ फोटो आप थाए फोटो के चाना खासाब यहां पे भी आ कि मैं समझता हूं कि नौाय श्रीफ के बारे में उसकी जेल के बारे में यहां पे तफसील बियान करते रहे हैं कि उनके कर दिये जाएंगे कि बजाए सोचते हैं यहां पर अमेरिकन लोगों से मिलते हैं पीपल टू पीपल इंट्रेक्ट करते हैं यहां के बिजनसमेनों से मिलते हैं वो वो बिलकुल पीछे से जो पीटी आई के वरकर थे और जो शोकद खानम हास्पिटल के डोनर्स थे उन्हीं स से मिल मिल आके वापस चले गए उन्होंने कोशिश ही नहीं कि कि पाकिस्तानी अमेरिकन जो के यहां पर अपनी सुसाइटी में फाल हैं उनसे इंट्रेक्ट करें यहां और एक और यहां पर मैं कुछ चीज़ें मैंशन करना चाहूंगा चाहूंगा चीमा साथ पाकिस्तान अबैसी का एक प्रोग्राम होता था कि यहां से बच्चों को हर साल गर्मियों में अम्बैसी रेज करती थी कि पाकिस्तान टूर पे जाया जाता था लोग पैसे खुद ही देते थे वस फंडिट बाई इरोन पेरेंट्स लेकिन वो प्रोग्राम बंद कर दिया गया है मैंने कई दफ़ा रिक्वेस्ट की अम्बैसर साब को कि यहां पर समर इंटर्शिप प्रोग्राम शुरू करें यहां पर सेमिनार कराएं अम्बैसियों के अंदर ताकि लोगों को पुलिटिकल अवेरनस दी जाया अपनी पाकिस्तानी डाइस्परा को उन्हें बताया जाया कि वैश यह हो सिरफ मैंने आपको बताया था कि हमारा रवाज है एक कि आक्स को सैटल होने की ग्रीन कार्ड या उनको उनकी अपने इमिग्रेशन के इंट्रस्ट होता है वो जो शिजादे यहां पे भेजे जाते हैं वो सफारश पर आते हैं वो शिनाक्ति कार्ड पास्पोर्ट नहीं बना सकते फारन पालिसी किस तरह वो लोगों को बताएंगे हम क्या ह हम तो अब शिनाक्ति कार्ड से और पास्पोर्ट से आगे नहीं जा पा रहे हमारे जाके डिप्लोमेटिक मिशल ने अंगेज करना लोगों के साथ यह तो बहुत बड़ा बहुत बड़ा एक स्टेप होगा मेरे ख्याल में बहुत बड़ा रेवलूशनरी स्टेप होगा ले है लिकिन अभी तक भी जो पाकिस्तान के सरकंस्तांसिस देखें तो वो यह चल रहे हैं विल्कुल जिस तरह आप देखि KNOW आप्की फ्रोटिकल से पैसे माग रहे हैं आप चैना एक का पैकेज का इंतिशार कर रहे हैं मेरे का ईखल में कुछ व्जीर-आयर रहे हैं इनको क् से कम 25-30 साल और चाहिएं बारी-बारी हर मुलक से करजा मांगना है और मज़े की बात यह है कि करजा मैंने अगले दिन बताया जो चैना से ले रहे हैं वापस देने के लिए थोड़ी ले रहे हैं और जब से खास आप चैना से वापस आए हैं मेरी इंफरमेशन के साथ से दु अच्छा यह पाकिस्तान की आपको पता है कि एक शुरू से यह पॉलिसी रही है और हम यह कहते रहे हैं कि हम इंडिया को वो एक पैरिटी में देखना चाहते हैं हम इंडिया का वो जो पुलीसमेन का रोल है खिते में वो बरदाश्ट नहीं करेंगे अच्छा अब अमरीका नहीं आज जो बाइडन एड्मिस्टेशन ने इंडो पैसिफिक स्ट्राटरजी दी है मैंने वो सारी 19 पेजिस की रिव्यू की आज उसमें वो कहते हैं कि बुश एड्मिस्टेशन से हमने फैसला कर लिया था कि हमने खिते में इंडिया को रोल देना है अच्छा एक वो ता हम रिस्क हो सकती है डिरेक्ट कोई मसाइल पैदा हो सकते हैं आप इसको कैसे देखते हैं हम फिर कंप्लीटली चाइना के ब्लॉक में चले जाएंगे या कोई प्रोटेस्स करेंगे कैसे समझते हैं आप इसको देखें पाकिस्तान के अंतर कुछ अकलमद लोग अभी हैं कु सबसे ज़्यादा आर्मेमेंट्स जो हैं सारे अमेरिकन मेड हैं आप उनको खतम करना चाहेंगे आप खतम करेंगे और या फिर आप यह देखें कि आपके लिए अमेरिका टेक्नालोजी वाइस के इतना इंपॉर्टेट हैं चैना की सारी ग्रोथ जो है वो अमेरिकन इंटल उनके कोई उनके कोई मॉरल्ज नहीं है या conviction क्वे अधु अपने को या अडियालोजी को परमोट करने के लिए वह बाहर ने निकल रहे हैं आप यहे देखें अगर चाइना डलीव करता है कैमोनिजम पर तो कितने क्ना किमोनीजंस करने कि उठ्रए कर रहे हैं उनके पास स चोड़ के आईफोन की कापी करने वालों से दोस्ती रगा ली है लेकिन मुझे जो उसके बाद मैंने रिजल्ट निकाला है चीमा सब के हमारा तरीका कार क्या है हमारे जिस मुलक से पैसे मिल रहे हैं उनसे रिलेशिशेप होते हैं जो पैसे ना दे जो आप दे दे उनसे दुश्मनी शुरू हो जाती है क्योंकि हमारा तो डालर बेस पालिसी से सारी की सारी आप देख ले अमेरिका अगर आपसे पैसे ना दे तो आप अगर वो अड़े ना भी मांगे आप कहा देते हैं डेफलेटिं नहीं है आप अमेरिका के साथ relationship चाहते है जियो एकनामिक relationship कहते हैं जी हम trade श्रू करें यहां पर यह तो आपके पास को product हो जो बेचे आप यहां गंद आप agriculture country हैं लेकिन wheat आप import कर रहे हैं गंदम आप अप एक agriculture country है काटन आप इंपोर्ट करते हैं आपके पास है क्या लैदर की जैक्टों के लावा दूसरी चीज़ी को नहीं आप क्या बेचेंगे यहां जैक्टें कितनी बेच लेंगा या फुटबाल आपके बिखते हैं आप सोचें तो सही कभी आपने तवज्जों की दी है कभी IT के किसी information technology पर जाना है खास अब आप जड़ा देखें आपकी विज्दी कितनी महिंगी है वह कंपेरिडर भी नहीं है क्यों की चीज़ मैनेफेक्ट्र की जा सगे वहां पर आप इंपोर्ट एक्सपोर्ट पालिसीज देखें अपनी रेट टेप देखें आपके पास सी पैक बनने व पड़ गए है इंपोर्ट न्टि चीजों का आपको पा किस्टानि लीडर को ढूड़ना पड़ेगा जो पाकिस्तान के लिए मुखलस हो जिसके बचानी स्कूलों में पढ़ रहे हो जिसकी जैदाद और सारा मरना जीना पाकस्तान के साथ हो ने ऑच की खबर पता चली है मैं आशाक हो गया हूं कि हमारे जस्टिस गुलजार साब जो है वह अमेरिका पहुंच गे इन पुमार फैमिली अगर यह इस तरह यह आपके मॉरल्स हैं आपके यह आपके फ्यूचर हैं कि पिलर एक चीफ जस्टिस अब सुप्रीम कोर्ट वो पाकिस्तान में रहना पसंद नहीं करता अभी हफ़ता हुए रेटायर होने वो अमेरिका पहुंच चुक है तो इनके फैसले कौन करेगा यह कह है तो 32-35 साल से देख रहा हूं कि अमेरिका में मैं बलके मैं कई दफ़ा मैंने कहा है कि मैं इठारा इठारा ग्रेड के अफसर देखता हूं जिनके बच्चे यहां पर डेड़ डेड़ दो दो लाख डालस उनका साल का खर्चा है लोगों के खून पसीने की कमाई तो मेरे म पर और मैं घल्त चिमा सब हर पाकिस्तानी को पता है इस बात का आपका आखरी जो आखरी जो कपड़े फाड़े हैं हरीम शाह ने लंदर में फाड़े बैठके उसने कहा है यह पॉंडों की यह धेरियां पॉंडों की मैं लेके आई हूं को माई का लाल अगर पैदा हुए तो मुझे आथ लगा के देख ले उसकी फोर के अंदर आपकी सारी कैबिनेट की जान मौझूद है और फैटफ में आप पर बबंदियां फैटक ही लगी है फैटफ देखे आप तो और आई एम एफ के अंदर में जो उनकी शरायत है वो फैटफ फैटफ में उनका जोरा जै पुचास दिन लगेंगे अब मैं रबाद सोन लें चीमा साब आपकी हमारी पुलिटिकल स्टेबिलिटी या पुलिटिकल फ्यूचर के अलिमिट्स क्या है कहते हैं जो कुछ होना है फर्वरी मार्च में होना है क्योंके प्रहल में रोज़े आ जाने उसके बाद गर्मी बह नाज़ा है और जो तीन चार फैमिली यह फैमिली बिसनस जिन का सिएसत इसको कहनदान है करना है जुन यह साँ नी सोचना पड़ेगा यह सोचना पड़ेगा कि पाकसा और दूसरा ही है कि हर पाकस्तानी को पता है मसाइल क्या है हल नहीं है इनके पास और उपर मफ्लूज है एक हाइबर्ड नजाम है कोई कोई कहा देता है खलाई मखलूक है कोई कहते है अगरी कल्चर डिपार्टमन कोई समझे नहीं आ रही कि गाड़ी किसने है कोई समय सबाने चीज़ है